सूर्य उपासना के महापर्व डाला छठ की शुरुआत नहाय खाए के साथ हो चुकी है। आज खरना है और घाट पर किस तरह का दृश्य है ABP Ganga आपको दिखा रहा है। आप देखिए घाट किनारे वेदियां तैयार हो चुकी हैं और जो वेदियां तैयार हुई हैं उनको पूर्ण रूप देते हुए यहाँ पर जो श्रद्धालु हैं वो आपको दिखाई दे रहे हैं। घाट किनारे तैयारियां लगातार अपने अंतिम दौर में, जहाँ तक घाट का पानी पहुंच चुका था उसको पूरी तरह से व्यवस्थित करते हुए लोग दिखाई दे रहे हैं। और इसके साथ ही सांप्रदायिक सौहार्द का शहर है ये, कहते हैं कि हिंदू मुस्लिम सभी एक होकर प्रत्येक पर्व और त्यौहार को मनाते हैं। तो इस पर्व पर गायक मासूम अली जी हमारे साथ मौजूद हैं। तो मासूम जी, ये भावना कैसी और इसके पीछे क्या?
जी सर, देखिए, कलाकारों को कोई धर्म नहीं होता है और सारी चीज़ें जो हैं भगवान की बनाई हुई हैं, लेकिन हम लोग श्रद्धा और विश्वास के बल पे छठ माता के दरबार में हम लोग आते हैं और ऐसे इस गीतों के माध्यम से जो है आपको मैं बताना चाहता हूँ। हो मनवा में श्रद्धा पुरावेली मैया, मनवा में श्रद्धा पुरावेली मैया, बर्तिन के बर्तिन के बर्तिन के बर्तिन के बर्तिन के हो हो बर्तिन के श्रद्धा पुरावेली मैया, बर्तिन के श्रद्धा पुरावेली मैया, मनवा में असरा जगावेली मैया, मनवा में असरा जगावेली मैया, बर्तिन के श्रद्धा पुरावेली मैया, बर्तिन के श्रद्धा पुरावेली मैया।
अगर बात करें तो चार दिनों का ये पर्व होता है। गीतों के माध्यम से हम समझना चाहेंगे मासूम जी कि प्रथम दिन जो गीतों के भाव हैं वो क्या कहते हैं, द्वितीय दिन अगर बात करें जैसे कि आज खरना है, वो गीतों के भाव क्या हैं, इसके बारे में जरा बताएं।
देखिए, ख-, खरना जो होता है ये सब कल से तो स्टार्ट हो गया है, ये त्यौहार जो है कल से स्टार्ट हो गया। आज सुबह कुछ नाश्ता वगैरह इससे करके जो, जो भी चीज़ें हैं वो खा करके सब आते हैं। फिर उसके बाद कल से जो मेन त्यौहार स्टार्ट होगा, कल जो है वो शाम से और परसों सुबह तक चलेगा। तो उसमें बहुत सारे गीत हैं। एक गीत है कि <clears throat> कांचे ही बांस के बहंगिया, बहंगी लचकत जाए, कांचे ही बांस के बहंगिया, बहंगी लचकत जाए, करिहा क्षमा छठी मैया, हो हो करिहा क्षमा छठी मैया, दीहा हमें विश्वास, दीहा हमें विश्वास,
तो ये अस्ताचलगामी सूर्य को जब अर्घ देंगी महिलाएं, उस वक्त ये गीत ज़्यादातर देखने में आते हैं, लेकिन जब उदयगामी सूर्य को अर्घ देना होगा तो उस दौरान कौन से गीत गाए जाते हैं और क्या होता है?
जी जी। उगा उगा हे सूरजमल हो गइल भोर, उगा उगा हे सूरजमल हो गइली भोर, हो गइली भोर जिया तड़पेला मोर, हो गइली भोर जिया तड़पेला मोर, उगा उगा हे सूरजमल हो गइली भोर, उगा उगा हे सूरजमल।
मासूम जी, एक चीज़ जानना चाहेंगे कि घाटों पर जो तैयारी है, जो दिख रही है तैयारी, बड़ा चैलेंज था, पानी ऊपर तक था और अभी पानी लौटा था, बड़ा बड़ा चैलेंज। और अगर बात करें तो इस चैलेंज को उत्तर प्रदेश के मुखिया ने, बनारस के प्रशासन ने बड़े पैमाने पर लिया, जैसा कि अभी आप कह रहे थे, तो गीतों के माध्यम से इसको क्या दर्शा रहे हैं?
कहना है कि देखिए, मुख्यमंत्री जी का बहुत बड़ा प्रयास है, उनके लिए कहना है कि जो राम को लाए हैं वो छठ भी मनाएंगे, जो राम को लाए हैं वो छठ भी मनाएंगे, यूपी में फिर से हम, यूपी में फिर से हम खुशियों को मनाएंगे, यूपी में फिर से हम खुशियों को मनाएंगे। इसी अंदाज में हम लोग तैयारी कर रहे हैं और प्रयास कर रहे हैं कि त्यौहार भव्यता के साथ समाप्त हो।
तो आप देखिए यहाँ पर जो व्रती हैं, इसके साथ ही जो श्रद्धालु हैं, अस्सी घाट के किनारे पर यहाँ पर पहुंचकर अपनी वेदियों पर पूजन कर रहे हैं, वेदियों को पूरी तरह से बना रहे हैं और आज खरने के त्योहार को भी मनाते हुए नजर आ रहे हैं। तो खरने के बाद अब जो पर्व होगा वो निराजल व्रत की शुरुआत और इस व्रत का समापन उदयगामी सूर्य के अर्घ के साथ होगा। कैमरामैन विशेष के साथ नीतीश कुमार पांडे, ABP Ganga, Varanasi.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।